हेलो गाइस, मोस्ट वेलकम। हम कर रहे हैं HRM human resource management. इसमें आज हम स्टार्ट कर रहे हैं चैप्टर नंबर 8, जिसका नाम है new concepts in training. Last lecture हमने किया था, लास्ट चैप्टर हमने किया था training and development. आज के इस चैप्टर के अंदर training का न्यू कॉन्सेप्ट करेंगे, क्योंकि टेक्नोलॉजी में बहुत सारे चेंजेज आ चुके हैं, तो training के नए नए कॉन्सेप्ट्स हमारे सामने आए हैं। तो वो नए कॉन्सेप्ट कौन से हैं और वो ट्रेडिशनल जो मेथड्स हैं training के उससे कैसे अलग हैं, ठीक है, तो आइए समझते हैं। फॉर एग्जाम्पल के लिए मैं अगर आपको न्यू कॉन्सेप्ट पे जाऊं तो उसमें बता सकता हूं, एक सिंपल सा एग्जाम्पल दे सकता हूं। जैसे कि पहले ट्रेडिशनल तरीका था टीचिंग कराने का, एजुकेशन लेने का, क्लासेस लेने का, कोचिंग लेने का। वो क्या था, भाई स्टूडेंट्स आएंगे सामने फिजिकली ऑफलाइन और फिर टीचर सामने ब्लैक बोर्ड पर या फिर वाइट बोर्ड पर मार्कर से पढ़ाएगा। तो ये था ट्रेडिशनल तरीका एजुकेशन लेने का। लेकिन आजकल क्या है, आजकल ऑनलाइन तरीका है एजुकेशन लेने का। अब दोनों को अपने अपने बेनिफिट्स है, प्रोज एंड कॉन्स हैं, लेकिन फिर भी आज का जो न्यू कॉन्सेप्ट है वो एजुकेशन लेने का क्या है, आप ऑनलाइन क्लासेस ले सकते हैं, आप लाइव क्लासेस ले सकते हैं, आप रिकॉर्डेड क्लासेस ले सकते हैं। दोनों के अपने अपने बेनिफिट्स हैं, है ना। तो तरीके बदले हैं, न्यू कॉन्सेप्ट्स आए हैं, है ना। तो ऐसे कैसे, अभी आप ऑनलाइन पढ़ रहे हैं तो ये क्या है, ये न्यू कॉन्सेप्ट है एजुकेशन लेने का। तो ऐसे कैसे training लेने के भी तो टेक्नोलॉजी की हेल्प से न्यू कॉन्सेप्ट बनाए जा सकते हैं। हाँ, तो वही इस चैप्टर के अंदर हमें बताया गया है। देखिए, conventional training methods will always be useful for helping employees. ऐसा नहीं है कि जो कन्वेंशनल या फिर जो ट्रेडिशनल तरीके हैं उससे training लेने में हेल्प नहीं मिलती है, उससे भी मिलती है। जैसे आप ऑफलाइन क्लासेस जाते हैं तो ऐसा नहीं है कि वहाँ पर आप पढ़ाई नहीं होगी, वहाँ पर भी होगी, वहाँ पर भी आपको सीखने को मिलेगा। तो ऐसे कैसे जब एम्प्लॉयज़ को आप ट्रेडिशनल तरीकों से, पुराने तरीकों से, परंपरागत तरीकों से ट्रेन करोगे तो उससे भी वो सीखेंगे। But some concept can not be taught using traditional knowledge transmission strategies. लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी है जो आप ट्रेडिशनल तरीकों से नहीं सीख सकते। फॉर एग्जाम्पल के लिए अगर किसी स्टूडेंट को जो है आ, या किसी एम्प्लॉय को जो है अगर आपको उसको फॉर एग्जाम्पल के लिए ट्रेन करना है टैक्सेशन के लिए कि वो आपका काम कर ले, आपके लिए जो है जीएसटी रिटर्न आपके बिजनेस के लिए फाइल कर ले, आपके बिजनेस के लिए इनकम टैक्स रिटर्न फाइल कर ले, है ना, और जो भी इससे रिलेटेड सारी की सारी प्रॉब्लम्स है उसको वो टैक्सेशन से रिलेटेड वो संभाल ले। अब उसको ट्रेन करना है। अब ट्रेनिंग करने के दो तरीके हैं। एक तो आप क्या करो, उसको ऑफलाइन तरीके से बताओ, है ना, या किसी बंदे के अंडर में भेजो उसको training के लिए, कहीं दूर भेजो, या किसी को हायर करो जो उसको सिखाए। एक ये तरीका है, ठीक है, ये ट्रेडिशनल तरीका है, इसमें समय भी लगता है, पैसा भी ज़्यादा लगता है और एक लंबा प्रोसेस है। लेकिन दूसरा तरीका और है, आप क्या कर सकते हैं, आप उस बंदे को एक ऑनलाइन कोर्स लेकर के अच्छा सा दे सकते हैं और उस ऑनलाइन कोर्स के अंदर जो है प्रैक्टिकली तरीके से जीएसटी रिटर्न फाइल करना, जीएसटी के सारे सिस्टम्स, जीएसटी का पेमेंट का सिस्टम, उसके जो भी रिटर्न्स वगैरह है वो फाइल करने सीखेंगे, है ना, लॉगिन करना वगैरह सब। और ऐसे कैसे आप इनकम टैक्स के आईटीआर वगैरह भरना भी उसको सिखा सकते हैं ऑनलाइन, ठीक है।
अब उससे क्या होगा, प्रैक्टिकली सीख लिया, लेकिन इसके लिए उस किसी बंदे को हायर करने की ज़रूरत नहीं, उसको कहीं भेजने की ज़रूरत नहीं, वो अपने लैपटॉप पर आराम से घर बैठे जो है इन चीज़ों को सीख सकता है, उसकी प्रैक्टिस कर सकता है और फिर इम्प्लीमेंट भी कर सकता है बिजनेस के अंदर। तो ये थोड़ा सा सुविधाजनक है ना, ईजी है बहुत, है ना, और सिंपल भी है, और उस अपने हिसाब से जो है वो तैयार कर सकता है उन चीज़ों को, ठीक है, अपने टाइम जो भी उसको मिले तब वो सीख सकता है ना, ऐसा। तो ऐसा अगर आप भी ये वाली स्किल हायर करना चाहते हैं, जैसे अगर आप चाहते हैं कि मैं टैक्सेशन या और भी बहुत सारे कॉमर्स से रिलेटेड जो है प्रैक्टिकल चीज़ें सीख लूँ, तो एक बहुत ही अच्छी वेबसाइट है Fincurious। तो इस वेबसाइट का लिंक इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। इस वेबसाइट पे जाएं और वहां पर जाकर के आप ये training ले सकते हैं, ऐसे स्किल के कोर्सेज ले सकते हैं जिससे आपको एक स्किल का सर्टिफिकेट मिल जाएगा और प्लस आपकी ग्रेजुएशन की डिग्री आप यहाँ से पढ़ रहे हैं, तो दोनों का जब सिनर्जी होगा तो आपको आराम से जॉब मिल जाएगी या आप अपना खुद का काम भी खोल सकते हैं। ओके, ठीक। इसमें अगर आप कोई कोर्स परचेज करते हैं तो मैं आपको मेरी तरफ से डिस्काउंट भी दे सकता हूं। इसमें आप एक कूपन कोड अप्लाई कर लेना, इस वेबसाइट पे जाके जो भी आप कोर्स लेना चाहते हैं उसमें आप सी डब्ल्यू जी ट्वेंटी है ना, सी डब्ल्यू जी कैपिटल में लिखना है और ट्वेंटी, अगर ये वाला कूपन कोड अप्लाई करेंगे तो ट्वेंटी परसेंट आपको डिस्काउंट भी मिल जाएगा। ओके जी, चलिए, तो आपको ये समझ में आ गया। तो अब यहाँ पर देखिए ये क्या लिखा हो, we will discuss about the concept hands on training. अब तीन तरह के कॉन्सेप्ट्स हैं जो न्यू कॉन्सेप्ट है training के, उसमें एक तो है हैंड्स ऑन training, एक है ई लर्निंग और एक है शैडोइंग। तो ये तीन कॉन्सेप्ट हैं जो इस चैप्टर के अंदर समझाए गए हैं। आइए हम वन बाय वन इनको समझते हैं। सबसे फर्स्ट आता है new methods of training and development. इसमें है hands on training. Hands on training का मतलब क्या होता है? Hands on training means direct practical experience in the operation और functioning of a skill और टास्क। जहां पर वो स्किल, जहां पर वो टास्क, जहां पर वो काम चल रहा है जो आप सीखना चाहते हैं, आपको डायरेक्ट डायरेक्ट प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस दे दिया जाता है। हैंड्स ऑन training मतलब जो काम आप सीखना चाहते हैं ना, बस वो आपसे करवाना स्टार्ट कर दिया जाता है, हैंड्स ऑन training. ठीक है, तो ये एक न्यू कॉन्सेप्ट है, सीधा का सीधा सिखाओ। Involve active participation by student. इसमें स्टूडेंट जो होता है, यानी कि जो एम्प्लॉय होता है, वो डायरेक्टली एक्टिवली काम करने लग जाता है। ओके, जैसे अधिकतर सीए चार्टर्ड अकाउंटेंट का जो कोर्स करते हैं तो उनको, आ, उनका जब इंटर क्लियर हो जाता है तब उनको एक training मिलती है, उनको सीए के अंडर में आर्टिकलशिप करनी पड़ती है, है ना, प्रैक्टिसिंग सीए के अंदर। तो वहाँ पर क्या होता है, वहाँ पर यही होता है हैंड्स ऑन training, अधिकतर यही होता है। मतलब आपको सीधा फर्स्ट डे से ही जो आपका थ्योरेटिकल नॉलेज आप पढ़ के आए हो उसको प्रैक्टिकली कैसे करना है वो फर्स्ट डे से ही सिखाना स्टार्ट कर दिया जाता है। ओके, नेक्स्ट, Following are the reasons for taking hands on approach. क्या क्या रीजंस हैं इसके हैंड्स ऑन अप्रोच को टेकिंग करने के? Employees gain knowledge by doing practicals. Employees को जो है बहुत सारा नॉलेज मिलता है क्योंकि वो प्रैक्टिकली काम कर रहे हैं ना, थ्योरेटिकली ओनली पढ़ नहीं रहे, प्रैक्टिकली कर रहे हैं, रियल में किसी का जो है रिटर्न फाइल कर रहे हैं। फॉर एग्जांपल के लिए मैं टैक्सेशन की बात कर रहा हूँ, तो रियल में किसी का रिटर्न फाइल कर रहे हैं तो प्रैक्टिकल नॉलेज मिलेगा। वर्क सी मोर एंगेजिंग, इससे उनको वर्क के अंदर, काम के अंदर ज़्यादा एंगेज हो जाते हैं, वो उसके अंदर खो जाते हैं, वो उसमें इंटरेस्ट के साथ उसको करने लग जाते हैं। सूट ऑलमोस्ट एवरी टास्क, और इसके अलावा हर टास्क को वो करते हैं। एम्प्लॉयज़ फील कॉन्फिडेंस, इससे एम्प्लॉयज़ को कॉन्फिडेंस आता है। भाई आपने एक रिटर्न फाइल कर लिया किसी का, मैं टैक्सेशन का अकाउंटिंग का एग्जांपल दे रहा हूँ क्योंकि आप भी कॉमर्स बैकग्राउंड से हैं, तो इससे बेस्ट बेटर जो है आप मैच कर पाएंगे कि आपने किसी का रिटर्न फाइल कर दिया सीए के अंडर में या खुद से, तो आपको कैसा कॉन्फिडेंस फील होगा, अरे यार ये तो कर सकता हूँ मैं। तो बस वही हैंड्स ऑन ट्रेनिंग में होता है। फिर आता है ई लर्निंग। ई लर्निंग का मतलब होता है एक ऐसा कोर्स जिसके अंदर इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रॉनिकली प्रेजेंट प्रेजेंटेशन किया जाता है और उसमें उसके अंदर बहुत सारा कंटेंट होता है, जैसे स्टडी मटेरियल्स होते हैं, प्रैक्टि, प्रैक्टिकल एक्सरसाइज होती है, है ना, और वीडियो लेक्चर्स होते हैं, और इलेक्ट्रॉनिकली जो है आपको ट्रेन किया जाता है। जो मैंने आपको वेबसाइट बताई फिनक्यूरियस, उस पर यही होता है। फिनक्यूरियस वेबसाइट पे जाकर के आप ई लर्निंग के जरिए इलेक्ट्रॉनिकली आप जो है स्किल हायर कर सकते हैं। बहुत सारे कोर्सेज कॉमर्स स्टूडेंट के लिए वहाँ पर अवेलेबल है, और जो बंदा Bcom और BBA कर रहा है ना, उसको Bcom और BBA के साथ में कुछ ना कुछ करना ही होता है, तो उनको ये वाले कोर्सेज कर लेने चाहिए, इससे आपको बहुत बेनिफिट मिलेगा। ठीक है जी। और ई लर्निंग जो है वो दो तरीके से दी जाती है। ई लर्निंग आपको पता ही है, जैसे आप हमारे दो तरीके से कोर्सेज ज्वाइन कर सकते हैं Bcom के, एक लाइव कोर्सेज ज्वाइन कर सकते हैं, एक रिकॉर्डेड ज्वाइन कर सकते हैं। लाइव में क्या होगा, लाइव में एक ही समय पर बहुत सारे स्टूडेंट्स जो है सामने होंगे, है ना, और सारे स्टूडेंट्स मिलकर के जो है कमेंट करते हैं, इंटरेक्शन करते हैं और लाइव लेक्चर आता है। एक होता है रिकॉर्डेड। रिकॉर्डेड में क्या होता है, कोई बच्चा उसको बाय कर लेता है, फिर वो अपने समय अनुसार कोई दिन में देख रहा है, कोई रात में देख रहा है, तो वो सब अपने अपने हिसाब से देखते हैं। तो ऐसे कैसे ये भी कोर्सेज जो होते हैं वो दो तरीके के होते हैं, एक लाइव होते हैं, उसका टाइम फिक्स होता है, उसी टाइम आपको लेना पड़ेगा। एक रिकॉर्डेड होते हैं जिसको आप अपनी सुविधाजनक कभी भी सुविधा अनुसार देख सकते हैं। तो वही यहाँ पर ई लर्निंग के तरीके दो बताए गए हैं, एक बताया गया है सिंक्रोनाइज और असिंक्रोनाइज। ठीक है जी। सिंक्रोनाइज का मतलब क्या है बताए, web based learning is a instructor facilitated and it require all participation to be virtually presented at the same time on the same platform. तो ये लाइव वाला हो गया और ये रिकॉर्डेड हो गया। इसमें क्या होता है, सेल्फ पेस्ड लर्निंग मॉड्यूल दिया होता है आपको, पहले से सब कुछ रिकॉर्डेड होता है, मटेरियल पूरा होता है, लेक्चर्स होते हैं, सब कुछ पहले से प्रैक्टिक प्रैक्टिस के लिए जो प्रैक्टिस प्रैक्टिस के लिए जो भी चीज़ें टेस्ट वगैरह है वो सब पहले से ही बना दिया जाता है, सेल्फ पेस्ड मॉड्यूल बना दिया जाता है, फिर आप उसको देखते हैं। ओके, ओके, आप अपनी अवेलेबिलिटी और नीड के हिसाब से उसको देख सकते हैं। एडवांटेजेस क्या है ई लर्निंग के? तो ई लर्निंग के बहुत सारे एडवांसेज एडवांटेजेस होते हैं। कॉस्ट एफिशिएंट होता है, सस्ता होता है ई लर्निंग, है ना। प्रैक्टिकली कहीं आप जाके सीखोगे तो बहुत महंगा पड़ता है, उसके लिए आपको बाहर कहीं जाना पड़ेगा, पहली बात किसी के अंडर में काफ़ी देर तक काम करना पड़ेगा या किसी को हायर करना पड़ेगा जो आपको सिखाए, वो अच्छा खासा आपसे चार्ज करेगा। लेकिन यहाँ पर आपके पास ओनली लैपटॉप है, फ़ी पे करी और आराम से घर बैठे सीख सकते हैं, प्रैक्टिस कर सकते हैं। Okay, easy access to material, बिल्कुल एक क्लिक से मटेरियल आता है। फ्लेक्सिबिलिटी होती है, आप समय जब आपको समय मिले तब सीख सकते हैं, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं कि फिक्स टाइम है। ओके, एम्प्लॉय, हाँ लाइव क्लास लिए तो होता है, लेकिन आजकल लाइव में भी रिकॉर्डिंग मिल जाती है। एम्प्लॉयज बिकम सेल्फ डिपेंडेंट, और उसके अलावा एम्प्लॉय क्या बन जाते हैं, सेल्फ डिपेंडेंट बन जाते हैं। नेक्स्ट आता है आपका शेडोइंग। शेडोइंग क्या है देखिए, It is a form of on the job training where a worker pick up knowledge from a more experienced co-worker. एक वर्कर उससे नॉलेज हायर करता है जो उससे ज़्यादा एक्सपीरियंस्ड है, उससे जाके पूछता है, है ना, उससे ज़्यादा जाके पूछता है। ओके, उससे वो नॉलेज हायर करता है by imitating and watching them. वो उसको देखता रहता है। जैसे बहुत सारे स्किल के काम ऐसे हैं, जैसे टेलर का काम हो गया, सैलून का काम हो गया, ब्यूटी पार्लर वगैरह का काम हो गया, है ना, और भी बहुत सारे काम ऐसे हैं जो आ, आ, उन, उनमें क्या होता है कि फर्स्ट डे से ऐसा नहीं है कि वो आप सीख जाओ, वहाँ जाके आपको बोलता देखो हम कर रहे हैं, आप देखो क्या देखो ऐसे कटिंग होती है या इस तरीके से काम होता है, आपको जाके उसको वॉच करना पड़ता है। जो एक्सपीरियंस बंदा है वो कर रहा है, आप उसको देखते हैं और कुछ अपने डाउट्स क्लियर करते हैं। धीरे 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 वो फिर नॉलेज और वो स्किल आप हायर करने लग जाते हैं। जैसे ड्राइविंग करते हैं अपन, ड्राइवर पहले दिन गाड़ी थोड़ी पहले दिन वो अपन देखते हैं, वो समझाता है ऐसे चलती है, वॉच करो वॉच करो, फिर उसके बाद में धीरे धीरे वो आपको जो है कंट्रोल देता है। The purpose of job shadowing is the assist intern. इसका जो शेडोइंग है इसका मतलब क्या है कि जो इंटर्न्स हैं उनको क्या करना, आप नॉलेज देना। स्टूडेंट्स या एम्प्लॉयज जो है वो want to learn more about the performing your task they are not familiar with. Okay, तो जो बंदे को सीखना चाहते हैं उसके साथ फैमिलियर नहीं है, वो यहाँ पर जो है शेडोइंग के साथ जो है चीज़ें सीख सकते हैं, अपने से एक्सपीरियंस बंदे के साथ सीख सकते हैं। नेक्स्ट आता है आपका बेनिफिट ऑफ शेडोइंग। बेनिफिट्स क्या है? हेल्प इन गेनिंग एक्सपीरियंस, इससे आपको एक्सपीरियंस गेन करने में हेल्प मिलती है। Help in assessing the perquisites of the job, इससे आपको परक्यूजिट्स का मतलब हो गया मॉनेटरी नहीं, नॉन मॉनेटरी जो बेनिफिट्स होते हैं वो आपको मिलते हैं इससे, ठीक है। और हेल्प इन बिल्डिंग नेटवर्क, और इससे आपका एक नेटवर्क भी बिल्ड होता है। नेक्स्ट आता है मैनेजमेंट डेवलपमेंट प्रोग्राम। इस चैप्टर के अंदर अगला टॉपिक है मैनेजमेंट डेवलपमेंट प्रोग्राम। ये भी न्यू कॉन्सेप्ट है ट्रेनिंग के अंदर, मैनेजमेंट डेवलपमेंट प्रोग्राम। भाई मैनेजमेंट डेवलपमेंट प्रोग्राम में किसका डेवलपमेंट होगा? मैनेजमेंट का, ठीक है। तो इसका एम क्या होता है? एमडीपी बोल सकते हैं इसको शॉर्ट में आप, एमडीपी मैनेजमेंट डेवलपमेंट प्रोग्राम। तो एमडीपी का एम क्या है? Aim to increase managerial efficiency. Managerial की जो एफिशिएंसी है उसको क्या करना, इंक्रीज करना। ओके, ठीक है। कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है मैनेजमेंट डेवलपमेंट प्रोग्राम की? देखो, अगर मैनेजमेंट की एफिशिएंसी इंक्रीज करनी है तो आपको एमडीपी मैनेजमेंट डेवलपमेंट प्रोग्राम बनाना होगा। और इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, इससे क्या होगा, ये एक कंटिन्यूस एक्टिविटी है। मैनेजमेंट डेवलपमेंट प्रोग्राम एमडीपी एक कंटिन्यूस एक्टिविटी है, हमेशा चलती ही रहेगी, क्योंकि मैनेजमेंट की एफिशिएंसी हमेशा जो है बढ़ानी ही होती है, है ना। क्योंकि टेक्नोलॉजी की वजह से, गवर्नमेंट की वजह से, एनवायरनमेंट की वजह से, बहुत सारी चीज़ों की वजह से जो है हमेशा चेंजेस आते रहते हैं, है ना। और उन चेंजेस के हिसाब से अपने बिजनेस को आगे ग्रो करने के लिए आपको एमडीपी प्रोग्राम चलाना ही होगा। ओके, ठीक। तो ये कंटिन्यूस एक्टिविटी है, ओके, एक दो दिन की नहीं है। इंप्रूव परफॉर्मेंस, इससे मैनेजमेंट की जो परफॉर्मेंस है वो इंप्रूव हो जाती है और वो हाईएस्ट लेवल पे जा सकती है। ऑर्गेनाइजेशन, ऑर्गेनाइज प्रोसेस, ये जो एक प्रोसेस है ये ऑर्गेनाइज है, एक सिस्टमेटिक प्रोसेस है, है ना। और इसमें जो है मैनेजर्स और एग्जीक्यूटिव जो है उनके डेवलपमेंट के लिए जो है एक पूरा प्रोग्राम बनाया जाता है। तो ये एक ऑर्गेनाइज्ड प्रोसेस है, ऐसे ही नहीं है, एक सिस्टमेटिक प्रोसेस है। गाइडेड डेवलपमेंट, इसके अंदर जो डेवलपमेंट होता है वो कैसा होता है, गाइडेड होता है ना। Managers are guided by professionals. Management को मैनेजर या कोई भी किसी को कोई भी ट्रेनिंग कौन देगा, जो उसका एक्सपर्ट होगा, स्पेशलिस्ट होगा, प्रोफेशनल्स होंगे, तो वो जो है इनको गाइड करते हैं। ओके, डेफिशिएंसी इंप्रूवर, ये प्रोग्राम जो है ये डेफिशिएंसी इंप्रूव कर देता है। डेफिशिएंसी का मतलब हो गया वो फंक्शंस, वो काम जो मैनेजर पहले नहीं कर पाते थे, एक डेफिशिएंसी थी, तो इस प्रोग्राम के जरिए जो है मैनेजमेंट की वो डेफिशिएंसी को कम किया जा सकता है और उसको इम्प्रूव किया जा सकता है, है ना। वो जो एक कमी है उसको भरा जा सकता है, उसको सही किया जा सकता है, इंप्रूवमेंट आ सकता है उस एरिया के अंदर जहां जरूरत है। मैनेजमेंट डेवलपमेंट प्रोग्राम जो है, हाँ, उसके पर्पस क्या है भैया, क्यों करें मैनेजमेंट डेवलपमेंट प्रोग्राम, एमडीपी क्यों चलाएं? अगर आप चाहते हैं कि आपके बिजनेस के अंदर मैनेजमेंट जो है वो परफॉर्मेंस जो है मैनेजमेंट की वो क्या रहे, मेंटेन रहे और सस्टेन रहे, दो चीजें हैं। मैनेजमेंट या मैनेजर्स की जो परफॉर्मेंस है वो क्या रहे, सस्टेन रहे और मेंटेन रहे। आप चाहते हैं ऐसे ही परफॉर्म करते रहें, इससे अच्छा परफॉर्म करते रहें, तो फिर आपको ये प्रोग्राम एमडीपी चलाना पड़ेगा। इसके अलावा एमडीपी से एक इसका उद्देश्य ये है कि इससे enhance the existing performance level. इसका पर्पस क्या है, अगर आप एमडीपी चलाओगे तो आपके मैनेजर्स और एग्जीक्यूटिव्स जो हैं उनकी एग्जिस्टिंग परफॉर्मेंस लेवल, यानी कि जैसा अभी वो परफॉर्म कर रहे हैं वो एनहांस हो जाएगी। एनहांस मतलब बढ़ जाएगी, यानी कि वो और अच्छा परफॉर्म करने लग जाएंगे। तो उसके लिए आपको जो है एमडीपी चलाना होता है। इसके अलावा नेक्स्ट आता है help in preparing the current employees to become good manager. अब देखो, अभी जो आपके यहाँ मैनेजर काम कर रहे हैं वो कभी ना कभी रिटायर होंगे। हाँ, आप चाहते हैं कि हमारे जो एम्प्लॉयज़ हैं वो उनकी जगह ले लें, तो इसके लिए आपको ये प्रोग्राम्स चलाने पड़ेंगे ताकि फ्यूचर में जब आपको मैनेजर्स की ज़रूरत पड़े तो एम्प्लॉय क्या कर ले, उनकी जगह ले ले, और एम्प्लॉय जो है वो एक अच्छे मैनेजर्स बन जाए। तो आप एमडीपी चलाते रहिए, ठीक है। नेक्स्ट आता है to meet its current and expected requirement. Business की मैनेजर्स की जो भी करंट रिक्वायरमेंट है और जो वो एक्सपेक्ट करते हैं वो रिक्वायरमेंट पूरी करनी है तो एमडीपी चलाना पड़ेगा। एमडीपी एमडीपी से ये हो सकता है, मैनेजमेंट डेवलपमेंट प्रोग्राम से हो सकता है, ठीक है। To make sure that organisation management resources are use effectively and efficiently. देखो और ऑर्गेनाइजेशन के अंदर रिसोर्सेज होते हैं, man, money, material, method, machine, ठीक है, फाइव रिसोर्सेज होते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपके मैनेजर्स उन सारे के सारे रिसोर्सेज का, अब मैन में मैं एम्प्लॉइज ले लेता हूँ, तो उन सारे के सारे रिसोर्सेज का जो इफेक्टिव यूज हो, ऑप्टिमम यूज हो, हंड्रेड परसेंट यूटिलाइजेशन हो, अच्छे तरीके से यूज हो, है ना, तो आपको अपने मैनेजर्स को एकदम अच्छे से ट्रेन करना पड़ेगा और उसके लिए एमडीपी प्रोग्राम आपकी हेल्प कर सकता है। मैनेजमेंट डेवलपमेंट प्रोग्राम के थ्रू ये हो सकता है कि आपके सारे रिसोर्सेज अच्छे से ऑप्टिमम हंड्रेड परसेंट उनका यूटिलाइजेशन हो सके। अब इकोनॉमिक्स में बहुत पढ़ते हैं कि रिसोर्सेज का हंड्रेड परसेंट या फैक्टर्स का कैसे यूटिलाइजेशन किया जा सकता है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए गुड बाय एंड thank you.